सिर्देवी और रिशी कपूर की जोडी ने फिल्म नगीना से कूप सुरक्या बटोरी थी सिर्देवी और रिशी कपूर की फिल्म नगीना को दर्शकों का बेसुमार प्यार मिला था अर्मेस मलोत्रा की इस फिल्म के अलावा दोनों ने साल 1901 में एक और फिल्म बंजारन में साथ में काम किया था जिसे सिर्देवी ने थियटर में देखा लेकिन जब बार आई तो रो पड़ी तो जानते हैं दिल्चस्प किस्सा इंदी सिनेमा की पहली महिला सुपरिश्टार सिर्देवी ने अपनी फिल्मी केरियर में कई यादगार किरदार निभाएं विनोत कन्ना से लेकर अमिता बच्चन, रिशी कपूर से लेकर सन्नी देवल सहित और एक्टर के साथ उनकी जोड़ी सुपरिट रही नागिन से लेकर नगिना और चान्नी जैसी सफल फिल्में दर्सकों को परोशने वाली सिर्देवी ने अपने पूरे केरियर में लगबग 200 गुनसित्तर फिल्मों में काम किया जिसमें इंदी के अलवा तमिल, तेलगू और अन्य फिल्मों के नाम सामिल है चान्नी के अलवा अगर किसी फिल्म को देखते ही लोगों को सिर्देवी की याद आ जाती है तो वह है नगिना जिसमें उन्होंने दिगजबिनेता, रिसी कपूर के साथ काम किया था आलांकि ये अक्यली फिल्म नहीं है जिसमें रिशी कपूर सिर्देवी की जोड़ी को देखने को मिली दोनों ने 1901 में फिल्म बंजारन में भी साथ में काम किया था जिससे जुड़ा एक दिल्चस्प किस्था आज आपको हम बताने जा रहे हैं साल 1901 में रिलीज हुई रोमांटिक ड्रामा फिल्म बंजारन में रिशी कपूर और सिर्देवी ने दूसरी बार काम किया था इस फिल्म के निर्देशन की कमाल हरमेश मलहोतरा ने संबाली थी नगीना में दोनों की केमेस्ट्री को देखकर निर्देशक ने उनकी जोड़ी को दुबारा बुनाने का परियास किया और जिसमें वे सफल भी हुए फिल्म थियाटर में लगी लेकिन सिर्देवी पूरी कास्ट के साथ बेट कर ये मूवी नहीं देख सकी दरसल जब बंजारन सिर्देवी सहर से बार थी ऐसे में उन्होंने अलग थियाटर में जाकर गुप चुप मूवी देखी एक इंटर्यू में खुद सिर्देवी ने बताया था कि बंजारन के दोरान जब वे दर्सोकों का रिस्पॉंस देख रही थी तो उन्हें खुद पर गरू महसूस हो रहा था इतना ही नहीं अबिनेत्री ने ये भी बताया कि जैसे ही फिल्म में उनका कोई सीन आता तो दर्सक सीट या और तालिया बजाते दर्सकों का इस कदर प्यार उन्हें रानी जैसा महसूस करवा रहा था सिरिदेवी बंजारन को थियेटर में मिल रही परतिकिर्या को पाकर तो बैदी ज़्यादा खुश थी लेकिन जैसे ही फिल्म खत्म होने वाली थी तो वो फूट फूट कर रोने लगी आलांकि सिर्देवी की आँकों में ये खुशी के आशु थे जो दर्सकों का प्यार देख कर आये थे 1901 में रिलीज हुई फिल्म बंजारन ने इंडिया के साथ साथ रूस के मार्केट में भी अच्छा बिजनेस किया था चाल बास से पहले सिर्देवी ने बंजारन में डबल रोल पले किया था हरमेश मलोतरा के निर्देशन में बनी इस रोमांटिक फिल्म में रिशी कपूर सिर्देवी के अलावा प्राण, कुल्बुसन, खरबंदा, रजा मुराद और गुलसन ग्रोवर जैसे लोगपिर्य सितारों ने भी काम किया था फिल्म का म्यूजिक लक्ष्मी कांथ प्यारे लाल ने दिया था तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी, उम्मेद करता हूँ आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्क्राइब करना न भूले मिलते हैं इसी तरह की एक और नई वीडियो के साथ वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत सुक्रिया, धन्यवाद, थैंक्स पर वाचिंग, ओल फरेंड